Hello everyone, welcome back to COACHIFY। आज हम डिस्कस करने वाले हैं हमारे इंडिया के Chief Ministers एंड गवर्नर को, जो कि रिसेंटली न्यूली अपॉइंट हुए हैं। जैसे कि आसाम के न्यू सीएम अपॉइंट हुए हैं, पुडुचेरी की न्यू सीएम अपॉइंट हुए हैं, और भी अपॉइंटमेंट्स, अ, कुछ कुछ न्यू हुई है जो कि आज हम ये सेशन में डिस्कस करने वाले हैं। ऑलरेडी ये सेशन आपका बहुत शॉर्ट सेशन होने वाला है, तो आपको इस वीडियो को स्किप नहीं करना है, कंप्लीट एंड तक देखना है। आपको चीफ मिनिस्टर कौन से पार्टी से बिलोंग करता है वो भी बताया जाएगा, आपके साथ Capital भी डिस्कस की जाएगी एंड गवर्नर्स भी डिस्कस किए जाएंगे, जो कि एक कंप्लीट पैकेज होगा और बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा आपके एग्जाम के लिए। तो आपको ये वीडियो स्किप नहीं करना है, कंप्लीट अच्छे से देखना होगा। तो स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताना चाहती हूँ कि सीएम क्या होता है, गवर्नर क्या होता है, कैसे अपॉइंटमेंट होती है। तो सीएम जो होता है, चीफ मिनिस्टर जो होता है, is elected by the members of the state, इसे इलेक्ट किया जाता है। एंड गवर्नर जो होता है वो अपॉइंट किया जाता है by the president for the term of five years on the advice of cabinet. इसे कैबिनेट जो एडवाइस करती है उसके बेसिस पे गवर्नर को अपॉइंट किया जाता है। बोथ सीएम और गवर्नर दोनों भी पाँच साल के लिए अपॉइंट किए जाते हैं, ठीक है। और गवर्नर के जो पावर्स होते हैं वही सेम प्रेसिडेंट के भी पावर होते हैं, बट उनके पावर्स में डिफरेंस जो होता है वो इस तरह होता है कि प्रेसिडेंट सेंट्रल लेवल पे वर्क करता है, बट गवर्नर जो होता है वो स्टेट लेवल पे वर्क करता है। I hope आपको समझ आया होगा। गवर्नर जो अपॉइंट होता है वो स्टेट्स में अपॉइंट होते हैं एंड लेफ्टिनेंट गवर्नर जो अपॉइंट होते हैं वो UTs में अपॉइंट होते हैं, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं आज का सेशन और देखते हैं हमारी सारे स्टेट्स के CM, governor and lieutenant governor जो कि UTs के होते हैं, इसमें आने वाले जो भी न्यू चेंजेस है वो आपको सारे पता चलेंगे। आपको वीडियो को स्किप नहीं करना है, आपको एंड तक अच्छे से देखना है। ये बार बार इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि एंड तक के चेंजेस है, ठीक है। अगर आप स्टार्टिंग का देख लोगे, बोलोगे वही वही है, ऐसा नहीं है। जो भी चेंजेस है आपको एंड तक के नजर आएंगे, सारी इन्फॉर्मेशन आपको पता चलेगी आपके इंडिया के बारे में। तो आपको ये कंप्लीट देखना होगा एंड ये इंपॉर्टेंट वीडियो है। तो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं हमारा सबसे पहला स्टेट। तो सबसे पहला स्टेट है हमारा आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश आपको इस मैप में नजर आ रहा होगा। जो भी हाईलाइटेड पार्ट है रेड कलर का वो है आपका आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश की जो Capital है वो है अमरावती। आंध्र प्रदेश की थ्री कैपिटल्स है, बट मेन Capital जो है वो है अमरावती। यहाँ की सीएम है, चीफ मिनिस्टर है वाई एस जगनमोहन रेड्डी, जो कि वाईएसआर कांग्रेस पार्टी से बिलोंग करते हैं एंड गवर्नर है बिस्वभूषण हरिचंद्रन। नेक्स्ट स्टेट है हमारा अरुणाचल प्रदेश। ये नॉर्थ ईस्ट में आता है, आपको यहाँ पे नजर आ रहा होगा। इसकी जो Capital है वो है ईटानगर। चीफ मिनिस्टर है पेमा खांडू, जो कि बीजेपी से बिलोंग करते हैं एंड गवर्नर है बीडी मिश्रा। नेक्स्ट स्टेट है हमारा आसाम। आसाम की जो Capital है वो है दिसपुर। यहाँ के सीएम जो है वो जस्ट रिसेंटली चेंज हुए हैं, तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आने के चांसेस है। हेमंत बिस्वा शर्मा जो कि बीजेपी से बिलोंग करते हैं एंड गवर्नर है जगदीश मुखी। आसाम भी आपका नॉर्थ ईस्ट में आता है। ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो गया यहाँ के सीएम, जो कि आपको ध्यान में रखना होगा अगर आने वाली एग्जाम में ये पूछा जा सकता है। हेमंत बिस्वा शर्मा यहाँ के न्यू सीएम अपॉइंट हुए हैं। नेक्स्ट स्टेट है हमारा बिहार। बिहार की जो Capital है वो है पटना।
आपको मैप में रेड कलर के पोर्शन में जिस भी Capital, जिस भी स्टेट की हम इंफॉर्मेशन डिस्कस कर रहे हैं वो आपको नज़र आ रहा है। तो हर बार आपको मैप में देखना है कि कौन सी स्टेट कहाँ पर आती है। Then आपके बिहार के जो सीएम है वो है नीतीश कुमार, जो कि जनता दल से बिलोंग करते हैं एंड गवर्नर है फागू चौहान। नेक्स्ट स्टेट हमारा छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ की जो Capital है वो है रायपुर। यहाँ के सीएम है भूपेश बघेल, जो कि आईएनसी से बिलोंग करते हैं, कांग्रेस पार्टी से, एंड यहाँ के गवर्नर है अनुसुईया उइके। नेक्स्ट स्टेट है हमारा गोवा। गोवा की जो Capital है वो है पणजी। यहाँ पे बहुत छोटा सा पोर्शन आपको महाराष्ट्र के नीचे नजर आ रहा होगा, ये है आपका गोवा। गोवा की जो Capital है वो है पणजी। सीएम है यहाँ के प्रमोद सावंत, जो कि बीजेपी से बिलोंग करते हैं एंड गवर्नर है भगत सिंह कोश्यारी। यहाँ पे इनको एडिशनल चार्ज दिया गया है। भगत सिंह कोश्यारी जो है वो महाराष्ट्र के गवर्नर है, बट उनको गोवा का एडिशनल चार्ज दिया गया है। नेक्स्ट स्टेट है हमारा गुजरात। गुजरात की जो Capital है वो है गांधीनगर। यहाँ के सीएम है विजय रूपानी, जो कि बीजेपी से बिलोंग करते हैं एंड गवर्नर है आचार्य देवव्रत। नेक्स्ट स्टेट है हमारा हरियाणा। हरियाणा की जो Capital है वो है चंडीगढ़। यहाँ के सीएम है मनोहर लाल खट्टर, जो कि बीजेपी से बिलोंग करते हैं एंड गवर्नर है सत्यदेव नारायण आर्य। नेक्स्ट स्टेट है आपका हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश की जो Capital है वो समर में अलग होती है एंड विंटर में अलग होती है। समर Capital है आपकी शिमला एंड विंटर Capital है आपकी धर्मशाला। Then यहाँ के सीएम जो है वो है जयराम ठाकुर, जो कि बीजेपी से बिलोंग करते हैं एंड गवर्नर है बंडारू दत्तात्रेय। नेक्स्ट स्टेट है हमारा झारखंड। झारखंड की जो Capital है वो है रांची। यहाँ के सीएम जो है वो है हेमंत सोरेन, जो कि झारखंड मुक्ति मोर्चा से बिलोंग करते हैं एंड गवर्नर है द्रौपदी मुर्मू। नेक्स्ट स्टेट है हमारा कर्नाटका। कर्नाटका की जो Capital है वो है बैंगलोर। यहाँ के सीएम है बी एस येदियुरप्पा एंड ये बीजेपी से बिलोंग करते हैं एंड गवर्नर है विजुभाई वाला। नेक्स्ट स्टेट हमारा केरला। केरला की जो Capital है वो है थिरुअनंतपुरम। यहाँ के चीफ मिनिस्टर है पिनराई विजयन, जो कि कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया से बिलोंग करते हैं एंड यहाँ के गवर्नर है आरिफ मोहम्मद खान। नेक्स्ट स्टेट हमारा मध्य प्रदेश, जो कि एकदम मिडल में आता है हमारे मैप के। इसकी जो Capital है वो है भोपाल। यहाँ के चीफ मिनिस्टर है शिवराज सिंह चौहान, जो कि बीजेपी से बिलोंग करते हैं एंड गवर्नर है आनंदीबेन पटेल। आनंदीबेन पटेल को मध्य प्रदेश का एडिशनल चार्ज दिया गया है, वो एक्चुअली यूपी की गवर्नर है, ठीक है। अभी वो मध्य प्रदेश का भी गवर्नर का पोस्ट संभाल रही है, उन्हें एडिशनल चार्ज दिया गया है। नेक्स्ट स्टेट है हमारा महाराष्ट्र। महाराष्ट्र की जो Capital है वो है मुंबई। यहाँ के सीएम है उद्धव ठाकरे, जो कि शिवसेना से बिलोंग करते हैं एंड गवर्नर है भगत सिंह कोश्यारी।
नेक्स्ट स्टेट है हमारा मणिपुर। मणिपुर की जो Capital है वो है इम्फाल। यहाँ के सीएम है एन बीरेन सिंह, जो कि बीजेपी से बिलोंग करते हैं एंड गवर्नर है नजमा हेपतुल्ला। नेक्स्ट स्टेट है हमारा मेघालय। मेघालय की जो Capital है वो है शिलोंग। यहाँ के चीफ मिनिस्टर है कॉनराड संगमा, जो कि नेशनल पीपल्स पार्टी से बिलोंग करते हैं एंड यहाँ के गवर्नर है सत्यपाल मलिक। नेक्स्ट स्टेट है हमारा मिजोरम। मिजोरम की जो Capital है वो है एजवाल। यहाँ के चीफ मिनिस्टर है जोरमथंगा, जो कि मिजो नेशनल फ्रंट से बिलोंग करते हैं एंड गवर्नर है P S Sreedharan Pillai. Next state है नागालैंड। नागालैंड की जो Capital है वो है कोहिमा। यहाँ के चीफ मिनिस्टर है नेफ्यू रो, जो कि नेशनलिस्ट डेमोक्रेटिक प्रोग्रेसिव पार्टी से बिलोंग करते हैं एंड गवर्नर है R N Ravi. Next state है हमारा उड़ीसा। उड़ीसा की जो Capital है वो है भुवनेश्वर। चीफ मिनिस्टर है नवीन पटनायक एंड ये बिलोंग करता है बीजू जनता दल से एंड गवर्नर है गणेशी लाल। नेक्स्ट स्टेट है पंजाब। पंजाब की जो Capital है वो है चंडीगढ़। सीएम है अमरिंदर सिंह, जो कि इंडियन नेशनल कांग्रेस से बिलोंग करते हैं एंड गवर्नर है वीपी सिंह बदनौर। नेक्स्ट स्टेट है राजस्थान। राजस्थान की जो Capital है वो है जयपुर। यहाँ के चीफ मिनिस्टर है अशोक गहलोत, जो कि इंडियन नेशनल कांग्रेस पार्टी से बिलोंग करते हैं एंड गवर्नर है कालराज मिश्रा। हमारा नेक्स्ट स्टेट है सिक्किम। सिक्किम की जो Capital है वो है गैंगटोक। यहाँ के चीफ मिनिस्टर है प्रेम सिंह तमांग, जो कि सिक्किम क्रांतिकारी मोर्चा से बिलोंग करते हैं एंड गवर्नर है गंगा प्रसाद। नेक्स्ट स्टेट है तमिलनाडु। यहाँ की जो Capital है वो है चेन्नई। यहाँ के सीएम जो जस्ट अपॉइंट हुए हैं अभी अभी रिसेंटली वो है एम के स्टालिन, जो कि द्रविड़ मुन्नेत्र कज़गम पार्टी से बिलोंग करते हैं। यहाँ के गवर्नर है बनवारी लाल पुरोहित। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। एम के स्टालिन जो है वो न्यू सीएम अपॉइंट हुए हैं तमिलनाडु के और इनकी पार्टी जो है वो है द्रविड़ मुन्नेत्र कज़गम। नेक्स्ट है तेलंगाना। तेलंगाना की जो Capital है वो है हैदराबाद। यहाँ के चीफ मिनिस्टर है के चंद्रशेखर, जो कि तेलंगाना राष्ट्र समिति से बिलोंग करते हैं एंड गवर्नर है तमिलिसाई सुंदरराजन। इन्हें भी एडिशनल चार्ज दिया गया है। कहाँ का दिया गया है ये हम जल्दी डिस्कस करेंगे, तो आपको वीडियो में कंटिन्यू रहना होगा। नेक्स्ट स्टेट है हमारा त्रिपुरा। त्रिपुरा जो है बहुत छोटा सा पोर्शन है, नॉर्थ ईस्ट में आता है, आपको ये नजर आ रहा होगा यहाँ पे। I hope आप सारी स्टेट्स को मैप में अच्छे से पॉइंट आउट कर रहे होंगे, अच्छे से देख रहे होंगे। त्रिपुरा की जो capital है वो है अगारताला। यहाँ के चीफ मिनिस्टर है बिप्लब कुमार देब, जो कि बीजेपी से बिलोंग करते हैं, एंड गवर्नर है रमेश बैस। नेक्स्ट है हमारा उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश की जो capital है वो है लखनऊ। यहाँ के चीफ मिनिस्टर है योगी आदित्यनाथ, जो कि बीजेपी से बिलोंग करते हैं, एंड गवर्नर है आनंदीबेन पटेल। नेक्स्ट स्टेट है उत्तराखंड। उत्तराखंड की capital जो है वो दो है, देहरादून जो है वो विंटर capital है और गैरसैंण जो है वो समर capital है। तो ये आपको ध्यान में रखना होगा। एग्जाम में पूछा जा सकता है कि विंटर capital पूछा तो आपका आंसर होगा देहरादून, एंड समर capital पूछा तो आपका आंसर होगा गैरसैंण। देन यहाँ की चीफ मिनिस्टर है वो भी अभी कुछ ही दिनों पहले अपॉइंट हुए थे, तीर्थ सिंह रावत। तीर्थ, तीर्थ सिंह रावत यहाँ के न्यू सीएम अपॉइंट हुए हैं, जो कि बीजेपी से बिलोंग करते हैं, एंड गवर्नर है यहाँ की बेबी रानी मौर्य। नेक्स्ट capital है आपका वेस्ट बंगाल। वेस्ट बंगाल की जो capital है वो है कोलकाता। चीफ मिनिस्टर है ममता बनर्जी, जो कि जस्ट अभी रिसेंटली तीसरी बार चीफ मिनिस्टर बन चुकी है कोलकाता की, वेस्ट बंगाल की, और ये बिलोंग करती है ऑल इंडिया तृणमूल कांग्रेस से, एंड ये यहाँ के गवर्नर जो है वो है जगदीप धनखड़। तो आपको ध्यान में रखना होगा, आपको एग्जाम में ऐसा पूछा जा सकता है कि ममता बनर्जी कौन से टाइम बनी है वेस्ट बंगाल की चीफ मिनिस्टर, तो आंसर हो जाएगा थर्ड टाइम। ठीक है, तो ये थी हमारी सारी 28 स्टेट्स। इसके हमने capital देखी, सीएम देखे, सीएम कौन से पार्टी से बिलोंग करता है वो देखा, एंड देन गवर्नर देखा। ठीक है, आई होप आपको सभी समझ आए होंगे। और जो भी न्यूली अपॉइंटेड है मैंने आपको सारे पॉइंट आउट किए हैं, तो वो आपको स्पेशली ध्यान में रखना होगा आपकी आने वाले एग्जाम के लिए। अब हम बढ़ते हैं हमारे यूनियन टेरिटरी की ओर। यूनियन टेरिटरी में ल्यूटिनेंट गवर्नर्स होते हैं, एडमिनिस्ट्रेटर होते हैं, एंड तीन ऐसी स्टेट्स है वहाँ पे चीफ मिनिस्टर है। ठीक है, तो फाइव ल्यूटिनेंट गवर्नर्स है out of eight union territories, then three वहाँ पे एडमिनिस्ट्रेटर है एंड थ्री चीफ मिनिस्टर है। ठीक है, अब हम देखते हैं सबसे पहला हमारा यूटी आता है वो है अंडमान एंड निकोबार आइलैंड। इसकी capital जो है वो है पोर्ट ब्लेयर। यहाँ के ल्यूटिनेंट गवर्नर है वो है देवेंद्र कुमार जोशी। ठीक है, तो अंडमान निकोबार में कौन है? ल्यूटिनेंट गवर्नर है जो कि है देवेंद्र कुमार जोशी। देन चंडीगढ़ की जो capital आती है वो है चंडीगढ़, और यहाँ पे जो एडमिनिस्ट्रेटर है वो है श्री वीपी सिंह बदनौर। देन है next Dadra and Nagar Haveli and Daman and Diu. इन दोनों की एक कंबाइंड capital हो चुकी है जो कि है दमन। पहले ये दोनों डिफरेंट डिफरेंट हुआ करते थे, अब इन दोनों को कॉमन कर दिया गया है एंड इनकी जो कॉमन capital है वो है दमन। एंड यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेटर है श्री प्रफुल्ल पटेल। देन दिल्ली की capital दिल्ली है। यहाँ के जो लेफ्टिनेंट गवर्नर है वो है Shri Anil Baijal and chief minister है अरविंद केजरीवाल।
जम्मू कश्मीर ये यूटी में ऐड कर दिया गया है। जम्मू जो है इसकी जो Capital जम्मू जो है वो समर में होती है एंड श्रीनगर जो है वो विंटर में होती है, तो ये आपको ध्यान में रखना होगा। Summer capital is Jammu and winter capital is Srinagar. यहाँ के जो लेफ्टिनेंट गवर्नर है वो है श्री मनोज सिन्हा एंड फिलहाल जम्मू कश्मीर के जो सीएम है वो वैकेंट है, फिलहाल कोई भी नहीं है। देन आता है आपका लक्षद्वीप। लक्षद्वीप की जो Capital है वो है कवारती। यहाँ के एडमिनिस्ट्रेटर है श्री दिनेश्वर शर्मा। नेक्स्ट है आपका पुदुचेरी। पुदुचेरी की जो लेफ्टिनेंट गवर्नर जिन्हें एडिशनल चार्ज दिया गया है वो है डॉक्टर तमिलिसाई सुंदरराजन। इन्हें यहाँ का एडिशनल चार्ज दिया गया है, जो कि मैंने आपको बोला था कि आपको मैं बताऊंगी कि उन्हें कौन सी प्लेस का दिया, तो वो यूटी में पुडुचेरी की लेफ्टिनेंट गवर्नर है अभी फ़िलहाल के लिए। एंड यहाँ पे जस्ट न्यूली अपॉइंट हुए हैं चीफ मिनिस्टर जिनका नाम है एन रंगस्वामी। ये जस्ट अपॉइंट हुए, इसलिए अगेन ये भी इम्पोर्टेंट बता है आपके एग्जाम के लिए, तो आपको ध्यान में रखना होगा। देन लास्ट है आपका लद्दाख। लद्दाख की जो Capital है वो है लेह कारगिल एंड यहाँ के जो लेफ्टिनेंट गवर्नर है वो है श्री राधा कृष्ण माथुर। ठीक है, तो हमने आज सारे states 28 state and 8 UTs के governor, chief minister and UTs में होता है lieutenant governor, administrator and chief minister, ये सारे देखे। एंड जो भी अभी तक के सारे चेंजेस है वो मैंने यहाँ पे सारे कवर अप करवाए। ये आपके एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा क्योंकि आपको अपडेटेड रहना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपकी इन एज अ इंफॉर्मेशन इंफॉर्मेटिव भी रहना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आपको ये पता भी होना चाहिए कि अभी जो भी चेंजेस होते हैं तो कौन क्या चेंज हुआ है, प्लस आपको एग्जाम में जो भी चेंज होता है वो पूछे जाते हैं, इसलिए आपको ये सारे चेंजेस ध्यान में रखना होगा। आई होप आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको आज का वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना है, अपने फ्रेंड्स के साथ इसे शेयर करना है और चैनल को सब्सक्राइब करना है। So guys, thanks for watching and have a nice day.